आप सभी का स्वागत करता हूं यह ज़नरत क्या है यह आपसे पूछ गया को बढ़ाने के लिए था तो देखते हैं कितने लोग सही ज़ाब देपाते हैं कमेंट करके अपना आंसर दे कि आप क्या सोच रहे हैं क्या होना चाहिए इसका जवाब जनरत क्या है तो दरसल मैं आपको बता दूँ आपने नाम सुना होगा गरीबरत गरीबरत जो है ये एक रेल सेवा थी जिसको आप जानते ही होंगे भली बाती परिचित होंगे जो पू पैचाना अखिलेश यादव ने क्या है उत्तरपरदेश में एक बस सेवा को स्टार्ट किया था जिसका नाम जनरत तो क्रेक्ट आंसर होगा डी ये एक बस सेवा थी ये ऐसी बस सेवा थी next question है उत्तरपरदेश सरकार ने वर्स 2015-16 को किस रूप में मनाने का निरने लिया थ मतला 2015-16 जो उत्तापरदेस सरकार ने मनाया वो किस रूप में मनाया था युवा वर्स के रूप में, महिला सुरक्सा वर्स के रूप में, किसान वर्स के रूप में या पर्यावरन सर्रक्षन वर्स के रूप में 2015-16 जो मनाया गया उत्तापरदेश में वो किस वर्स के रूप में मनाया गया था Correct answer होगा किसान वर्स किस वर्स में किसान वर्स के रूप में मनाया गया था 2015-16 Next question उत्तापरदेश सरकार की आयका सबसे बड़ा भाग कहां से आता है Comment करके जो आप दीजेगा पंजीकरन सुल्क से व्यापार कर से भूमी राजसु से या फिर डी संग्य एक्साइज जूटी के हिस्से से उत्तापरदेश सरकार की आयका सबसे बड़ा भाग बिल्कुल सही जवाब है जिन लोग ने comment किया है C उनका बिल्कुल गलत जवाब है correct answer व्यापार कर है व्यापार कर से आता है किस से व्यापार कर से उत्तापरदेश सरकार की आयका सबसे बड़ा भाग आता है व्यापार कर से correct answer होगा B B is the correct answer next question उत्तापरदेश में knowledge park की स्थापना कहाँ पर की गई थी कहाँ पर की गई थी नोलिज पार की स्थापना वारानसी में, नोएडा में, लखनव में या ग्रेटर नोएडा में तो हमारा इसका जो correct answer होगा, वो होगा, कहां पर हुई थी? बिल्कुल सही जवाब है, ग्रेटर नोएडा में नोलिज पार्क की स्थापना की गई थी greater नोएडा में नेक्स कुशन है उत्तर परदेश किर्सी अनुसंधान परिसद कहां परिस्थित है मेरट में, बुलंद सहर में, लखनव में, गोरकपुर में दोस्तो ये उत्तर परदेश के वेक सवाल है जो बार-बार पेपर में आए हैं और आगे भी आते रहेंगे आप किसी भी exam का प्रिप्रेशन कर रहे हो उत्तर परदेश पुलिस हो, उत्तर परदेश PCS हो उत्तर परदेश ROAR is हो, समिक्षा अधीकारी कोई भी exam हो चाहे लेकपाल हो, कोई भी भरती हो वहाँ पर उत्ताय परदेश से सवाल आएगा तो यहाँ से question आपको देखने को मिलेंगे तो उत्ताय परदेश किरसी अनुसंदान चंस्थान जो है यह लखनाओं के अंदर इस्तित है तो correct answer होगा C next question है और next question पर जाने से पहले उत्ताय परदेश में आलू का अनुसंदान केंदर किस जिले में है फरुकाबाद, मेरट, कानपूर या हिलाबाद आलू का अनुसंदान केंदर उत्ताय परदेश में कहां पर इस्तित है आपका जवाब क्या है बिल्कुल सही मोधीपुरम मेरट में बिल्कुल सही जो आब है मोधिपुरा मेरट में स्थित है आलू का अनुसंधान केंद्र बहुत बढ़िया उत्तर प्रदेश में किर्सी उत्पादन बढ़ाने में कौन सा कारक सबसे अधिक परभावी है उन्नत किस्म के बीजों को बढ़ता परियोग मतलब जो हाई ब्रीड के बीज है उनको इस्तमाल करना होगा उन्नित किस्म के बीजों का बढ़ता परियोग उत्तर परदेश सरकार ने विबिन सहरों में मेट्रो चलाने का निर्ना लिया कौन सा सहर है जो इसमें सामिल नहीं है जहां पर मेट्रो नहीं चलाएगी कानपूर, इलाबाद, आगराय वारानसी तो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा इलाबाद जिसका ना बदल कर क्या कर दिया गया है आप मुझे कमेंट करके बताएंगे नेक्स्कोशन है बढ़ने से पहले अवार्डस और जिसमें मैंने अब तक जितने भी पुरुसकार दिये गए उसका डिसकर्सन किया है उसके दो पार्ट जारी किया जा चुके हैं अगर आपने वीडियो नहीं देखा है जरूर देखेगा नेक्स्कोशन पर आते हैं उत्तर पर्देश मध्या चेतर सांस्कृति केंदर जिसको बोला गया así बार्णसी में दोसने तीन साल पहले एक कोश्चन पेपर में पूछा गया था सायद आप exam में ना पुछा जाए लेकिन मैं फिर भी बता दिया है correct answer होगा वरान सी तो दोस्तो ये कुछ question थे जो उत्तरपरदेश के 9-10 सवाल आपके paper में पूछे गए थे 9-10 सवाल ही हर एक paper में उत्तरपरदेश से examiner पूछता है 100 सवालों में से अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और लग रहा है कि हाँ सर अच्छा काम कर रहे है 9-10 सवाल जितने भी exam से पूछे के उत्तरपरदेश से वो हमें cover करा रहे हैं तो वीडियो को like करें भारत टेक केर लव योल